फ्रेंड्स मेरे एक subscriber हैं और आपने comment box में पूचा कि Regret plus GERAN का क्या यूज है? यानि Spoken English में Regret plus GERAN को कैसे यूज करे? तो आएए फ्रेंड्स इस concept को समझे फ्रेंड्स अगर आपके पाँस भी कोई question है तो आप comment box में type करें मैं आपके कोशल पर वीडियो ज़रूर बनाऊँगा तो आईए फ्रेंड देखें कि रिग्रेट पलस जीरंट क्या है फ्रेंड्स रिग्रेट पलस जीरंट का यूज हम तब करते हैं जब हमको कहना हो कि मैंने गुजिरे हुए वक्त में कोई गुनाह कर दिया कोई गलती कर दिया अब मुझे उस गलती का एहसास है या मुझे अफसोस है या मुझे पच्चतावा है कि मैंने वो काम क्यूं किया अक्सर हमारे लाइफ में ऐसा होता है कि हम कोई गलती कर देते हैं कोई गुनाह कर देते हैं और बाद में पच्छताते हैं कि हमने ऐसा क्यों किया तो friends, जब कभी भी situation ऐसी हो कि आपने कोई गुना किया, आपने कोई गलती किया और आप पच्छता रहे हैं या अफसोस कर रहे हैं कि मैंने ऐसा क्यों किया तो इस situation में हम regret plus gerund का यूज करते हैं कैसे करते हैं, आईए इस बात को example में बेहतर तरीके से समझे Friends, अगर कहना हो, शराब पीने के लिए मुझे अफसोस है या मैं पच्छताता हूँ तो आप कहेंगे I regret drinking यानि आप कहना चाहते हैं कि जो last time मैंने शराब पी इस बात को लेकर मुझे अफसोस है या इस बात को लेकर मैं पच्छताता हूँ कि मैंने ऐसा क्यों किया Friends, अगर कहना हो कि गाली देने के लिए मुझे अफसोस है या गाली देने के लिए मैं पच्छताता हूँ तो आप कहेंगे I regret abusing इस sentence का मीनी हुआ कि ये जो मैंने abusing का काम किया है इस बात पर मुझे अफसोस है या मैं अब पच्छताता हूँ कि मैंने ऐसा क्यों किया मैंने आपको गाली क्यों दिया तो Friends, Regret प्रस जीरन के यूज हम तब करते हैं जब हमको कहना हो कि हमने कोई गलती कर दिया हमने कोई गुनाह कर दिया अब मुझे उस बात का अफसोस है पच्छतावा है कि ऐसा मैंने क्यों किया Friends, अगर आपको कहना हूँ कि जेब काटने के लिए मुझे अफसोस है या जेब काटने के लिए मुझे पच्छतावा है यानि मैं कहना चाहता हूँ Friends कि जो मैंने आपका जिब काटा उस बात को लेकर मैं पच्छता रहा हूँ या मुझे अफसोस है कि मैंने या गलती या पाप या गुना क्यों किया तो friends आप इसे इंग्लिश में कहेंगे I regret peaking your pocket friends अकसर daily life में आप सुने होंगे कि कोई कहता है मुझे अपने job खोने पर अफसोस है यानि friends उसने job खो दी है अब ये गलती होने के बाद उसे अफसोस है कि मैंने ऐसा क्यों किया तो आप कहेंगे I regret losing my job friends अगर आपको कहना हो पैसा चोरी करने के लिए मुझे अफसोस है या पैसा चोरी करने के काम को लेकर मैं पच्चताता हूँ तो friends इस sentence को आप इंग्लिश में कहेंगे I regret stealing money यानि जो ये चोरी का काम है stealing का काम है मैं क्यों किया इस बात को लेकर आप मैं अफसोस करता हूँ तो उमीद करता हूँ friends कि आपको यह बात समन में आई कि आपने कोई गुना कर दिया आपने कोई गलती कर दिया अब आप अफसोस कर रहे हैं या पच्चता रहे हैं कि आरे मैंने वो काम क्यों कर दिया मैंने वो गलती क्यों कर दिया friends अगर वाकई आपको यह लेशन सबन में आया तो प्लीज आप मेरे question का answer दें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई